रोज़ रोज़ के वही बोरिंग पराठे खाकर अगर आप बोर हो गए ना, आज की रेसिपी आपके लिए खास है। हाय गाइस, मैं हूँ मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. दोस्तों, आज मैं Grilled Paneer Parantha बना रही हूँ, जो मार्केट में महंगे से महंगे मिलने वाले पनीर रैप्स, पनीर बर्गर, पनीर सैंडविचेस को मात देगा। एकदम नई, एकदम आसान और एकदम बहुत ही ज़्यादा अच्छी रेसिपी के लिए हमें पनीर चाहिएगा, क्योंकि हम Grilled Paneer Parantha बना रहे हैं। पनीर के इस तरह से आप थोड़े बड़े टुकड़े काट लीजिए और इन पनीर के स्लाइसेस को हम ग्रिल करेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करते हैं, फिर मैं इस पर थोड़ी रेड चिली सॉस लगा रही हूँ। अगर आपको तीखा, वैसे तीखा नहीं होगा इससे ज़्यादा, आप चाहें तो इसमें टोमेटो केचप भी लगा सकते हैं। तो मैंने एक टीस्पून रेड चिली सॉस और साथ ही मैंने मार्केट वाला जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है। इसे भी हम पनीर पर थोड़ा सा स्प्रेड कर देंगे। तो आप एक टीस्पून या उससे थोड़ा कम ले लीजिए। और नमक, सॉस और जिंजर गार्लिक पेस्ट को आप इस तरह से पनीर पर सब तरफ लगा दीजिए। पनीर को पलट कर भी उस पर लगा दीजिए, ताकि जब हम पनीर को सेकें तो पनीर फीका ना लगे, तो इस पर सारे फ्लेवर्स आ जाएं, बहुत ही स्वाद लगे खाने में। तो आप इस तरीके से इसे फटाफट मसाले लगाकर ग्रिल कीजिए। मैंने इसे मैरिनेट करके रखा नहीं है, मैं साथ के साथ ही इसे सेक रही हूँ। मैं ग्रिल पैन इस्तेमाल करें क्योंकि ग्रिल मार्क्स आ जाएंगे। आपके सादा नॉन स्टिक पैन है, आप उस पर भी ग्रिल कर सकते हैं। इस तरह से थोड़ा सा तेल लगाकर आप सेक लीजिए, थोड़ा हल्का सा रंग पलटने लगे तब तक सेक लीजिए। एक से दो मिनट में, ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार मिनट ही लगते हैं, पनीर और अच्छे से सिक जाएगा। तो मैं इसे ग्रिल मार्क्स आने तक सेक रही हूँ। अगर आप नॉर्मल प्लेन तवा ले रहे हैं नॉन स्टिक, तो उस पर भी आप ऐसे ही सेक लीजिए, उस पर भी हल्के हल्के निशान आ जाएंगे। पनीर को इस तरह से आप सेकने के बाद प्लेट में निकाल कर रख लीजिए। पनीर को ग्रिल करके एक तरफ रखिए। तो हमारे Grilled Paneer पराठे के लिए Grilled Paneer रेडी हो गया है। इस पराठे हम थोड़ी सब्जियां डाल रहे हैं, जैसे थोड़ी कैप्सिकम है, थोड़ा हरा धनिया, थोड़ा प्याज। आप हरा धनिया नहीं ना ऐड कीजिए। और थोड़ा चीज़ चाहिए होगा, अगर आप चाहें तो सिर्फ कॉर्न के साथ बना सकते हैं। अगर आपके पास अमेरिकन कॉर्न रखिए तो वो भी ऐड कर सकते हैं। अब हमें पराठे के लिए आटा चाहिए। दोस्तों, जो सादा आटा घर पर गूंदा रखा है वो इस्तेमाल कीजिए, नॉर्मल रोटी वाला आटा है, वैसे थोड़ा नमक डालकर गूंदा हुआ है। आप जो आटा रखा है आप वो इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो आप फ्रेश आटे को भी नमक डालकर गूंद सकते हैं। देखिए, दो मैंने लोइयाँ भी बना ली आटे में से। इन्हें रोटी की तरह बेल लीजिए राउंड। आप देख सकते हैं मैंने एक रोटी थोड़ी बड़ी और एक रोटी थोड़ी छोटी बेली है। आप इसी तरह से बेलिए, एक रोटी थोड़ी बड़ी बेली और थोड़ी सी एक रोटी छोटी बेलिए। हम बड़ी रोटी में स्टफिंग लगाएंगे पहले और ऊपर से छोटी रोटी से इसे कवर करेंगे। तो सबसे पहले मैं टमाटो केचप लगा रही हूँ। दोनों ही रोटियों पर आप टमाटो केचप लगा दीजिए एक एक टीस्पून और इसे स्प्रेड कर दीजिए।
आप दोस्तों, इस पर मैं थोड़ी रेड चिली सॉस लगा रही हूँ। आप green chilli sauce, Schezwan sauce कुछ भी लगा सकते हैं। आपके पास हरे धनिया की चटनी रखी है तो आप वो भी लगा सकते हैं। मुझे ये चिली सॉस अच्छी लगती है, इसलिए यूज़ कर रही हूँ। और दोनों ही चपाती इस पर मैंने दोनों सॉसेस लगा दी हैं और अब मैं इस पर Grilled Paneer प्लेस कर रही हूँ। तो मैं पनीर के तीन पीसेस इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो और ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इतना ठीक रहता है। हम सब्ज़ियाँ लगाएँगे, थोड़ा हरा धनिया लगाएँगे, थोड़ी बारीक कटी शिमला मिर्च है और थोड़ा सा प्याज है। क्रंच से प्याज बहुत अच्छा लगता है, क्रंच आता है प्याज से, धनिया से बहुत अच्छी खुशबू आती है। कैप्सिकम और चीज़ का जो है कॉम्बिनेशन अच्छा रहता है तो ये यूज़ करें। सारी सब्ज़ियाँ नहीं है तो खाली अनियन से भी बना सकते हैं। अब मैं इस पर पिज़्ज़ा या पास्ता सीजनिंग जो रखी है घर पर लगाइए, नहीं तो ऑरेगानो लगा सकते हैं। हर्ब्स भी लगा सकते हैं। थोड़ा नमक स्प्रिंकल करते हैं क्योंकि कई बार नमक कम लगता है, चटनियों में बहुत तीखा नहीं रहता तो नमक हम कम ही डालेंगे क्योंकि सॉसेज में ऑलरेडी नमक है और थोड़े रेड चिली फ्लेक्स भी डाल देते हैं। अब मैं दो टेबल स्पून के करीब, एक से दो टेबल स्पून आप ग्रेटेड चीज़ लगाइए, आपके पास चीज़ क्यूब्स रखें तो आप दो चीज़ क्यूब्स लगा सकते हैं। अगर आप चीज़ स्लाइस इस्तेमाल करें तो एक से दो चीज़ स्लाइसेस लगा सकते हैं। चीज़ आपको ज़्यादा अच्छा लगता है तो दो स्लाइसेस लगाइए, अगर आप एक चीज़ स्लाइस लगाएँगे तो भी उतना ही स्वाद आएगा। आप, ये आपकी पर्सनल टेस्ट है कि आपको कितना चीज़ पसंद है। आप देखिए मैंने दूसरी रोटी से इसे कवर कर दिया जो कि इससे छोटी है और जो बड़ी रोटी का बाहरी हिस्सा है उसे मैं इस तरीके से बंद कर दूंगी ताकि हमारा पराठा सील हो जाए। देखिए पराठा मैंने बहुत अच्छे से सील कर लिया है। अब ये बिल्कुल अच्छे से बंद हो गया। अब इसमें से जो स्टफिंग है वो निकलेगी नहीं और जब हम खाएंगे तो बहुत अच्छे से हम इसे ईजिली खा सकते हैं। और सब तरफ क्या है, सब्जियां भी हैं और हमें कहीं भी खाली नहीं लगेगा खाने में। बस आप दबा के अच्छे से सील कर दीजिए, एक बार हाथ से भी इसे प्रेस कर दीजिए क्योंकि जो हवा भर गई है वो भी निकल जाएगी। ये तो हमने बना लिया। अब तवा हमारा गर्म हो रहा है एक तरफ, अब मैं इसे कुरकुरा दोनों तरफ से सेक लेती हूँ। मैं नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप सादे रोटी वाले तवे पर भी ये पराठा सेक सकते हैं। थोड़ा सा तेल लगा लिया मैंने और अब मैं हल्का हल्का तवा गर्म है तो ये पराठा डाल रही हूँ। इसे एक तरफ सेक लेंगे, फिर दूसरी तरफ सेक लेंगे और जो कसर रहेगी, जैसे कि आप सादे नॉर्मल पराठे बनाते हैं, सेक लीजिए। तो पराठे पर मैं तेल लगा रही हूँ। कई बार सॉस लगाने की वजह से पराठा सॉगी हो जाता है तो चिपकने का डर रहता है, तो हल्का सा तेल लगाइए और इसे पलट दीजिए। बड़े आराम से पलट जाएगा और देखिए सिकना स्टार्ट हो गया। आंच को हम कम रखेंगे ताकि चीज़ मेल्ट हो जाए और जो इसके अंदर सब्जियां हैं वो भी अच्छी सॉफ्ट हो जाएं, क्रंची भी रहें और खाने में भी अच्छी लगें। तो बस आप इसे कम आंच पर पहले और फिर थोड़ा आंच बढ़ाकर सेक लीजिए। पराठा बनाने के लिए मैं तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप बटर में भी बना सकते हैं। देखिए क्रिस्पी हमारा Grilled Paneer परांठा बिल्कुल रेडी हो गया है। इसे चलिए गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो लीजिए गर्मा गर्म क्रिस्पी हमारा Grilled Paneer परांठा जो कि मार्केट में मिलने वाले किसी भी पनीर रैप, पनीर सैंडविच को मात दे सकता है।
दोस्तों, कुछ आप नया खाना चाहते हैं, लेकिन वही घर के साथ इंग्रेडिएंट से बनाना चाहते हैं, लेकिन खाने का स्वाद जो है किसी अच्छे कैफ़े का हो तो ये पराठा आपको ज़रूर पसंद आएगा। मैंने तो ये पराठा बना लिया है और मैं इसे टेस्ट भी करने वाली हूँ। उम्मीद कर रही हूँ आपका भी मन कर गया होगा। तो इस उम्मीद के साथ आप ये पराठा जल्दी बनाएँगे, मैं चलती हूँ। तो चलिए टेस्ट टेस्ट करके बताते हैं आपको, ताकि आप भी फटाफट बनाएँ। देखिए, पराठे के अंदर Grilled Paneer है, उसमें चीज़ है, उसमें खुशबू आ रही है ना, जो शिमला मिर्च और जो हमने सीजनिंग डाली है उससे बस कहना ही क्या, अब तो बाइट बनती है, रुका मेरे से भी नहीं जा रहा। बहुत अच्छा बना है, आप जल्दी बनाना। और हाँ, इस वीडियो को आपको पसंद आया ना तो आप प्लीज़ शेयर ज़रूर करना, क्योंकि आप चाहते हैं ना सब लोग ये रेसिपी ट्राई करें। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और मेरा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।